कि अज़िए वेलकम बैक टू माई चैनल तो फ्रेंट्स आज के वीडियो में हमने करके आए हैं तो यह रखिए कैसे बनती है और बहुत ही लजीज बहुत ही टेस्टी बहुत अगर कोई मेहमान आए या किसी को जल्दी से जल्द मिठाई खाने का मन करें तो यह फटा फट से आप दायार कर सकती है अब बहुत ही एजी तरीके से और बहुत ही असान तरीके से फटा फट से बन जाता है तो चलिए इस रिसीपी को हम बनाना शुरू करते हैं तो इसी बनाने के लिए हम यहां पर थोड़ह साथ पानी डालेंगे क्योंकि और ऊसके लिए हमँए चास्मी तयार करना है तो उसके लिए हम पतला ही हम चास्मी तयार करेंगे इसलिए हमने यहाँ पर एक गिलास पानी डाला है कैसे गुलाब जामन का चास्नी बनता है ठीक वैसे ही बनाना है बहुत हार्ड नहीं रखना है और अब हम इसमें डाल देंगे एक कप चीनी तो इसे हम जला लेती है चुप रखने पर देंगे गुलाब जल इससे खुस्बू बहुत ही अच्छी आजाएगी मिठाई की तो हमको ज्यादा नहीं डालना है बस दो से तीन बुन डालना है बस इतना ही तो फ्रेंस इसे हम बनाने के लिए हम आटे का पहले दो तयार करेंगे तो हमें यहाँ पर सब मेजर्मेंट के हिसाब से ही रखना है यह कम सब मेरा यह 80 गराम आटा है गहूं का आटा हम लिए है तो इसका ठिक यह हाफ है खाम कटोरी लिए हैं अगर आप खाम कटोरी क हिसाब से रखना चाहती हैं तो सीधे-सीधे से आप एक कटोरी आणटा और उसका ठीक हाफ मैदा ले लेना है लेकिन यहाँ पर हम अगर इसे ग्राम के बाथ करें तो यहाँ पर यह 80 ग्राम है और यह 70 ग्राम के हिसाब से हमने यहां पर लिया हुआ है तो चलिए अब हम इसे पाटे काड़ो तयार कर लेते हैं और अब हम इसमें डालेंगे मिल्क पाउडर थोड़ा से हमें मिल्क पाउडर डाल देना है और अब हम इसमें डालेंगे मिठा सोडा हमें ज्यादा मिठा सोडा नहीं लेना है यह देख सेकते हैं बस हाफ इस्पून रहेगा तो हम डाल देते हैं और तब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं सारी चीचो को यह मिठाई बहुत ही तेस्टी और बहुत ही जटपट घर पर जल्ली से तयार हो जाता है और विरुकुल मार्केट से हटके मिठाई है अगर आप इसे एक बार बना के खा लेंगे तो मार्केट के मिठाई खाना भी भूल जाएंगे बहुत ही टेस्टी यह करला कि प्रसीद मिठाई है इसे मिल्क फोर केक भी बोलते हैं और अब हम इसमें थोड़ा सा एड़ करेंगे दही दही हमें जादी खट्टी नहीं लेनी है यह डाल देते हैं और सबी चीजों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे अब हम इसे हादों की हेल्फ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे आटा हमको नहीं बहुत ही सकत गुतना है और नहीं बहुत ही नॉर्मल हमें नॉर्मल ही एकदम रखना है क्योंकि बहुत ही गीला कर देंगे तो हमारे जो मिठाई ही अच्छे से फूले ही नहीं कर दो हम कर दो नहीं हम कर दो हम हम अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा यहां पर हम बटर डाल रहे हैं आप चाहते हैं यहां पर घी का भी इसमाल कर सकती है अब हम बटर को अच्छे से आटे में मिक्स करके गुठेंगे जब तक यह पूरा अच्छे से अब जया अब जया कि अच्छे से अच्छे से बटर सुग गया है और बहुत ही सौप टातर आटा मेरा गुठ गया है अब हम इसे थोड़ी दिर के लिए अच्छे सेट होने के लिए रख देते हैं कि अच्छे सब्सक्राइब हम देख देते हैं तो एक बार हम इसे फिर से आटे को थोड़ा सा गोच लेंगे अब इसे बनाते हैं इस तरीके से सारे आटे को हम इसको इस तरीके से हमें बना लेना है पुरा गोला सा अच्छा सा तो यह हमने लोई बना लिया है और अब यहाँ पर लेंगे रोलिंग बोर्ड और यहाँ पर हम आटे को रख लेंगे इस तरीके से और थोड़ा सा हम डोलिंग बोर्ड पर आटा लगाएंगे और थोड़ा सा हम रोलर में लगाएंगे और इसके ऊपर हम लगा लेते हैं और इसे हम को हलका सा बहलना है बहुत पतला नहीं करना है और बहुत नोटा यह देख रहे हैं मैं साइट-साइट से जो 무टी है यह तो निकल जाएगा इसे हम चापू के हिल सेन्सें निकाल बड़ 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 दो झाल इसे बेल लिया है अब हम यहां पर लेंगे चाकू इसे हम निकाल देंगे सेंटर से हमें कट करके निकाल देना है और अब हम इसे बीच से कट कर लेंगे और इसे करेंगे हाफ हाफ इंच पर कट करेंगे अब अब हम इसे हैं तो अब अब हम इसे बहुत ही अच्छे से यह कट हो चुका है मेरा और यह देख सकते हैं साइट साइट से बिलकुल कितनी अच्छे कट लगी हुई है अब इस तरीके से आना चाहिए तो हम रख लेते हैं इसे बत्तर में और जो हम सेंटर से कट करके रखे थे उसे भी हम इसी तरीके से कट कर लेंगे बना कर अजया के देखिए हमने सारा कट कर लिया है अब अब हम इसे चल लेते हैं प्राइब कर लेते हैं अब हम डाल लेते हैं इसमें डिफाइन ओल मेरा इसमें है तो मेरा हिट रख लाएब तो अब ज़राए तो अब एकर करके हम डाल देते हैं यह देखिए कितना बढ़िया बाबल सेक रहे हैं इसमेशे और इसे हलका ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे कितने बढ़िया बबस इसमें से निकल रहे हैं और यह देखिए बिल्कुल समोसे जैसा फुल रहे है यह बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो चुका है और अब हम उसे निकल लेते हैं और अब हम इसको सीरे में डाल देते हैं ताकि सीरे को अच्छे से अब्जब्ब कर ले और इसी तरह के से हम सारी और इसी तरह के से हम सारी इसे फ्राई कर लेंगे ठेक उसी तरह के से इसे भी हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे और इसे धीमी आज पर इसे फ्राई करना है ना कि बहुत ही तेज आज पर रहेगा तो बाहर से जल जाएगा और अंदर से बिल्कुल भी फूलेगा नहीं और नहीं अच्छे से फ्राई होगा ते रखिए हम इसे सीरे में दुबा दिये हैं और सीरा थोड़ा सा गरम है और गरम सीरे में ही डालना है तब ही तो यह अब जब होगा अंदर से और इसे हम पलड़ देते हैं और इसे हम भग देते हैं तो देखें कितना बढ़िया है गोल्डन ब्राउन यह हो रहा है कि अग्फ लूबागगं किपा कि अगरा इसे थोड़ा सा और भी हम golden brown करेंगे, थोड़ा सा, कि अभी ये white दिख रहा है. Friends, ये हो चुका है, और इसे भी हम निकाल लेते हैं. तब हम पिरे के अंदर इसे भी डाल देंगे. और इसे अच्छा से चला कर, तो बिल्कुल अच्छे से ये डुप चुका है, और फिर से हम इसे डग देते हैं, और इसे तरीके से हम सारे milk floor को बना लेते हैं. Friends, देखिए कितना delicious बना है, हमारा ये मिठाई और milk floor cake बहुत ही अच्छा बन चुका है, और ये केरला का प्रतिद मिठाई है, बिल्कुल देखने में गुलाब जामन की तरह है, और बहुत ही spongy बना हुआ है, बहुत ही soft बना हुआ है, ये देख सकते हैं आप, और बहुत ही जटपट से बहुत ही जल्दी ये बन जाता है, तो आप ज़रूर घर पर ट्राइ कि दिएगा, अगर कोई महमान आ जाए या किसी को जल्द खिलाना हो, तो ये मिठाई आप ज़रूर बना कर खिलाईएगा, बहुत ही टेसरी लगता है ये मिठाई, अचलिए आपको हम एक दिखा देते हैं, कि अंदर से बिल्कुल कैसा बनके रैडी हुआ है, ये देखिए, पास्ते दिखा दे रहे हैं, किसना फ्लफी है और किसना मज़ेदार है, बिडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिएगा, पेल आइकन को प्रेस कर देजिएगा, ताकि जो भी नए रेस्पी लेकर आँ, उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोग को मिल जाए, तो मिलते हैं नेस्ट वीडिय बिडियों में नए रेस्पी के साथ सब तक के लिए अपना ध्यान रखियेगा, बाई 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 टेक क्यार